प्राप जानकारी के अनुसार मामला जनपर्द अमेठी के ब्लॉक शुकुल बाजार का है जहांकि ग्राम पंचायत मवईया रहमतगड में अधिकारियों की मिली भगत से सौचालेयों के निर्वान में लाखों का घुटाला सामने आया है आपको बताते चली कि स्वचता अभियान के तहट केंदर सरकार के द्वारा गाओं को बाया सौच मुक्त बनाने के लिए हर घर में सौचाले की निर्मान हेतू ग्राम पंचायतों को धन अवमुक्त करते हुए निटदेशित किया गया था परन्तु ग्राम पंचायत मवईया रहमत गड़ में सरकारी खाते में धन तो निकाल लिया गया लेकिन लाभारतियों को ना तो धन मिल पाया और ना ही उनके सौचाले बनवाए गए जो बनवाई भी गए वे उप्योग करने के काबिल नहीं थे इस बात का खुलासा तो तब हुआ जब ग्रामिनों ने ग्राम पंच्वायत अधिकारी वब प्रधान प्रतिनीधी बात करने को तयार नहीं उक्तमामले की शिकायत ग्रामिनों ने जिला अधिकारी सहीत कई उच्र अधिकारीयों से की लेकिन अभी तक दोश्यों के खिलाफ कोई भी कारवाई नहीं हुई है अब ग्रामिनों ने उक्तमा कि कहां बेटाजी तो यह नाम का रहा है अधर कहां पड़ता है पूरे शुक्लन परधान को रहे हैं जित लगता पाद तो समचाले क्या मैटर है अब ग्रामीडो का पैसा आया और उसको परधान निकाल के पहले ही खाले उसके बाद जब ग्रामीडो को पता चला तो उनके एक आप अच्छा अच्छा और इंडियो पंचायद को नए एडियो पंचायद विजैयातो है वही देखते हैं आप तो उन्होंने क्या बताया उन्होंने बताया कि हम और इसकी पुंद्धी जानकारी नहीं मिली है लगबर-लगबर दौ हफते बीच चुके हैं जो कि अभी तक सबस्क्राइब सब्सक्राइब लगता है तो इसमें लोगों को सौचाले का लाप दे जिया गया है इसकी सिकायत हमने अबर जिलाजिकारी और जिला पंचायर राज जोचित कर दिया है इडियो के पाफ इसकी सिकायत हमने कर दी है और वेस्की कोई कारवारी नहीं नवीशिकारी नहीं ना पैसा मिला ना कुछ बता रहे हैं और हमारे में लगभग अनुमानिक करोणो रूपिय का गमन किया गया है वह किन इसके लोगों ने कमन किया है पर्धा पर्दान का ललतापाल ललतापाल सिघरेटरृ कूछ। लिष्ट में नाम है अब ना उन्हें संचाले बनवाई गई उनका ना उन्हें पैसा मिला है तो हमारे जब मुहले में 3035 हैं ऐसे वेक इसलिए हमें अनुमान है कि लगवक करोने रुपे का घोटाला संचाले में किया गया है अच्छा और इसके लिए हमें जो है आप लोगों की मदद चाहिए हम इसकी जांच करवाना चाहते हैं अर्निश्पच जांच होनी चाहिए यह आप हमारी खबर को उपर तक पहुंचाईए अच्छा जी चलो ठीक बहुत बहुत अनुबाद